पिछली वीडियो में हमने मेंसुरेशन के फर्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व किया था, वहाँ पे हमने उसके सारे क्वेश्चन को देखा था, एक एक करके हर क्वेश्चन को सॉल्व किया था और लास्ट में एक क्वेश्चन आपके लिए दिया था ताकि आप उसका आंसर करके हमें कमेंट कर सके। आज की वीडियो में हम उसी मेंसुरेशन के सेकंड एक्सरसाइज को देखेंगे। ये आपके Class 8 का मेंसुरेशन है, किस किताब से है तो किताब का नाम Maths Beyond है। आप उसी किताब का ये सेकंड एक्सरसाइज आपको कराया जा रहा है। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। बाकी ये आपके कंपटीशन वाले एग्जाम में भी आता है, अगर आप किसी प्रकार के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो वहाँ से भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो टेंथ बेस के आसपास के जो आपके एग्जाम्स होते हैं उनमें इस तरीके के क्वेश्चन आते रहते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपका फर्स्ट से लेके फोर्थ तक का जो क्वेश्चन है वो सब ऑप्शनल है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा सॉल्व करके बता दे रहा हूँ, क्योंकि अगर पेपर में ये क्वेश्चन आएंगे तो आपको सॉल्व करके ही करना है। तो देखिए लिखा है the area of trapezium is 68 centimetre and its height is 8 centimetre. If the one parallel side is 10 centimetre then the other side is, यानी कि सिंपल सी बात है कि ट्रेपिज्म का एरिया दिया है, नोट कर लीजिए, उसका हाइट दिया है यानी कि एच दिया है, उसकी एक पैरेलल साइड दी है और दूसरी पैरेलल साइड के बारे में आपसे पूछा है कि आप बताइए वो पैरेलल साइड क्या होगी। तो बस हमने सिर्फ फॉर्मूले पे पुटअप करना है और आसानी से हमारा आंसर हमारे हाथ में। तो सारा किया कराया आपका क्या है, फॉर्मूला है। आपको फॉर्मूला पता है तो आप क्वेश्चन को दो मिनट में सॉल्व कर सकते हैं, फॉर्मूला नहीं पता है तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम का फेस करना पड़ेगा। अब देखिए area of trapezium equal to क्या होता है, one upon two into H bracket के अंदर सम ऑफ पैरेलल साइड। अब आप इस एच को चाहे इस साइड रखें और चाहे इस साइड रखें, कोई दिक्कत नहीं है, हम जहां मन तहां रख सकते हैं, ठीक है। तो क्या है, one upon two sum of parallel side, यानी कि जो आपकी पैरेलल साइड है इनका सम इंटू एच आपका आंसर आ जाएगा। देखिए हमने बस फॉर्मूले में पुटअप किया, एरिया ऑफ ट्रेपिज्म दिया है, हमने 68 रख दिया, one upon two sum of parallel side, तो एक साइड दी है एक साइड नहीं दी है, तो हमने एक साइड को रख दिया 10 और एक साइड जो नहीं दी है उसको हमने x मान लिया और वहां पे पुटअप कर दिया। H की वैल्यू पता है वो 8 है, हमने h की वैल्यू 8 को रख दिया। अब हम इसे सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे आपको दिख रहा है वन अपॉन टू से एट आपका कट जाएगा, यानी कि जो टू है उससे एट कटेगा, फोर बार में फोर आ गया। तो अब हमने इस फोर को इस साइड भेज लेना है। जब वो चीज़ ऊपर थी तो इस साइड जाएगी, तो ये जब हम इक्वल टू के इस साइड भेजेंगे तो वो चीज़ क्या आ जाएगी, वो चीज़ नीचे आ जाएगी, यानी कि डिवाइड में आ जाएगी। तो 68 को जब हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा 17 बार में फोर से ये कट जाएगा, तो 17 आ जाएगा। तो 10 प्लस एक्स बराबर क्या आया, 17।
अब हमें x की वैल्यू निकालनी है तो x को हम वहीं पे रखेंगे और 10 को इस साइड भेज देंगे। जब 10 उस साइड प्लस में था तो इक्वल टू के इस पार आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो 17 minus ten equal to x, x बराबर सेवन, यानी कि हमारा सत्रह में से दस जाएगा, सेवनटीन में से टेन माइनस होगा तो हमारा आंसर सेवन आ जाएगा। यही हमारा आंसर हो गया। तो जो एक अदर साइड थी उसकी जो लेंथ है वो कितनी है, सेवन सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हमारा पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आपके मन में ये डाउट हो सकता है कि क्या इतना सॉल्व करने में इतना टाइम लगेगा? बिल्कुल नहीं लगेगा। ये अभी हम पहली बार कर रहे थे, पहला क्वेश्चन कर रहे थे तो डिटेल में किए, वरना इन क्वेश्चन को सॉल्व करने में उतना ही टाइम लगता है जितना खाना खाने में। तो सिंपल सी बात है, बहुत आसानी से बहुत जल्दी हो जाता है। थर्ड क्वेश्चन को देखिए। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है the diagonal of rhombus are nine centimetre and six centimetre. तो फिर इसके एरिया को फाइंड करना है। सिंपल सी बात है, बहुत आसानी से हम फाइंड कर लेंगे। हमें सिर्फ एक चीज़ पता होनी चाहिए कि रोम्बस का एरिया क्या होता है, क्योंकि क्या पूछा है, इसके एरिया को फाइंड करिए। तो हमें अगर पता हो कि रोम्बस का एरिया क्या होता है तो बहुत आसानी से हम कर सकते हैं। तो देखिए रोम्बस का एरिया होता है one upon two into D one upon, मतलब D one into D two, यानी कि डी वन डी टू क्या है, डी वन डी टू यहाँ पे डायगोनल है, जो डायगोनल यहाँ पे दिया है, एक डायगोनल नाइन है, एक डायगोनल सिक्स है। बस आपको इसको फॉर्मूले में पुटअप करना है और आंसर आपके सामने आके कूदना स्टार्ट कर देगा। देखिए हमने वन अपॉन टू लिखा into nine into six, two से सिक्स को काटेंगे थ्री बार में, नाइन थ्री ज़ा twenty seven, twenty seven centimetre square. अब आप पूछ सकते हैं कि सेंटीमीटर स्क्वायर क्यों आया है, तो आपका जो नाइन है वो भी सेंटीमीटर में है, जो आपका सिक्स है वो भी सेंटीमीटर में है। सेंटीमीटर सेंटीमीटर आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर बन जाएगा। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, कोई डाउट नहीं होगा। चलिए खत्म करते हैं, यहीं पे ये क्वेश्चन भी खत्म हो गया। अगला क्वेश्चन आप इसी बेस पे सॉल्व कर सकते हैं, इसीलिए मैं आपको सॉल्व करके नहीं बता रहा हूँ। यहाँ पे पूछा है एरिया ऑफ रोम्बस इतना दिया है, यानी कि रोम्बस का एरिया दिया है, एक डायगोनल दिया हुआ है, दूसरा डायगोनल के बारे में पूछ रहा है। अब इसमें क्या ही बताना, इतनी सिंपल सी चीज़ अगर हम आप इसी फॉर्मूले में पुटअप करें तो one upon two into D one क्या दिया है, एटीन दिया हुआ है, तो हमने एटीन को वहाँ पे पुटअप कर दिया। रोम्बस का एरिया दिया है टू फिफ्टी टू को उस साइड पुटअप कर दिया। टू को जब हम एटीन से काटेंगे तो नाइन आएगा, वो नाइन जब उस साइड जाएगा तो फिर आपके ये 252 को काटेगा, और जब 252 को काटेगा तो आपका 28 बार में वो कट जाएगा और वही आपका 28 आपका आंसर हो जाएगा। सिंपल सी चीज़ें हैं, कोई कठिन काम नहीं है जो आपको ना आए, ठीक है, बहुत आसानी से करेंगे, आप इसे कर लीजिएगा। बात करते हैं पांचवें क्वेश्चन की। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है find the area of trapezium, यानी कि ट्रेपिज्म का एरिया खोजिए जिसका साइड यानी कि whose parallel side are 12 dm and 18 dm, the distance between them is 9 dm। यानी कि इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, जो पैरेलल साइड के बीच का डिस्टेंस मतलब क्या हो गया, हाइट हो गई एक तरीके से। क्या कह रहा है, पैरेलल साइड के बीच का डिस्टेंस यानी कि हाइट।
तो हाइट कितनी है? हाइट है आपकी नाइन डी एम, डी एम मतलब डेसीमीटर, ठीक है, twelve D M, eighteen D M. अब बस हमने सारी चीज़ दी है, एरिया फाइंड करना है, फॉर्मूले में हमने पुटअप किया, हमारा आंसर हमारे सामने नाचते गाते हुए आ जाएगा। तो area of trapezium equal to one upon two into H bracket में सम ऑफ पैरेलल साइड, हमने फॉर्मूले में पुटअप किया तो ये हो गया one upon two into nine और फिर आपका twelve plus eighteen, twelve plus eighteen को प्लस करेंगे तो थर्टी हो जाएगा। टू को अगर हम थर्टी से काटेंगे तो आपको कितना हो जाएगा, फिफ्टीन बार में कट जाएगा। फिफ्टीन इंटू नाइन करेंगे वन थर्टी फाइव आ जाएगा और यही वन थर्टी फाइव ही हमारा क्या है, ट्रेपिज्म का एरिया है। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें भी आपको समझ में आ गई होगी। छठवां क्वेश्चन भी बिल्कुल उसके जैसा है, इसीलिए मैं सॉल्व करके नहीं बताऊंगा, आप सॉल्व कर लीजिएगा। एक बार पढ़ दे रहा हूँ। देखिए द एरिया ऑफ ट्रेपिज्म यहाँ पे दिया हुआ है, उसकी पैरेलल साइड दी हुई है। इस बार आपसे डिस्टेंस पूछा है कि उन पैरेलल साइड के बीच का डिस्टेंस यानी कि एच कितना है, एच आपसे पूछा है। सेम कंडीशन आपने फॉर्मूले में पुटअप करना है, एरिया ऑफ ट्रेपिज्म की जगह 272 लिखना है, पैरेलल साइड आपकी 19 और 13 है, 19 और 13 को वहां पे पुटअप करके उनको प्लस कर लेना है। प्लस करने पे क्या आ जाएगा, 19 और 10 29 और 3 32 आ जाएगा। 32 को जब हम 2 से काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 16 आ जाएगा। वो 16 जब उस साइड जाएगा इक्वल टू के तो 272 अपॉन में 16 हो जाएगा। और जब हम 16 से इसको काटेंगे तो कितना आएगा, आ, अगर काट के देखा जाए, अरे छोड़िए यार, सब कुछ हम ही सॉल्व करेंगे क्या, आप नहीं करेंगे क्या, तो आप कर लीजिएगा। तो आप सो जो काटेंगे वही जो आएगा वही आपका एच का आंसर हो जाएगा, क्योंकि उसी से हमने एच को निकाल लिया है। ठीक है, ये चीज़ें भी आप कर लीजिएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सातवें की। सातवां कह रहा है find the area of rhombus whose diagonal are ये और ये, यानी कि यहाँ पे भी सिर्फ रोम्बस का एरिया खोजना है। हमें पता है कि रोम्बस का एरिया क्या होता है, one upon two into D one into D two. इसको भी सॉल्व करेंगे, आराम से सॉल्व हो जाएगा। एक डायगोनल की वैल्यू, सेकेंड डायगोनल की वैल्यू, टू से काटेंगे तो ये कट जाएगा, इसको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसको भी हम नहीं सॉल्व करेंगे, इसे भी आप सॉल्व कर लीजिएगा, बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर आठवें को सॉल्व करते हैं। इसमें कुछ नई चीज़ पूछी गई है, इसलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। आठवां क्वेश्चन आपसे प्यार से कह रहा है कि find the area of side of rhombus whose diagonal are eight metre and six metre. यहाँ पे नई चीज पूछी है, फाइंड द एरिया, यानी कि एरिया भी फाइंड करिए और साइड भी फाइंड करिए। रोम्बस का एक साइड भी निकालना है, उसका एक एरिया भी निकालना है। डायगोनल दे दिया है कि एट और सिक्स आपका डायगोनल है। अब भैया दोनों हमको बताइए, एरिया भी और आपका एक साइड भी। चलिए हमने निकाल लेना है, हमें बस फॉर्मूला पता होना चाहिए। हमें एरिया ऑफ रोम्बस का फॉर्मूला तो पता हो गया है कि one upon two into D one into D two, लेकिन ये साइड वाला क्या है? तो देखिए साइड ऑफ द रोम्बस का फॉर्मूला होता है वन अपॉन टू रूट के अंदर D one square plus D two square. अब इसी को सॉल्व करने में ही काफ़ी लोगों की दिक्कत आने लगती है। क्यों? क्योंकि बाहर रूट लग गया। रूट देखते ही तो उस टाइम पे बच्चे इससे डरते हैं जैसे का ही बताएँ। लेकिन ये डर तभी होता है जब उनका कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो। रूट के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कोई डर है ही नहीं। चलिए हम एक एक क्वेश्चन को सबसे पहले हम फाइंड करते हैं उसका एरिया। चलिए फाइंड कर लीजिए, बहुत सिंपल सी काम है। हमने one upon two into D one की जगह एट, डी टू की जगह सिक्स, ये इससे कटेगा, सिक्स कटेगा तो क्या आ जाएगा, सिक्स कटेगा तो आ जाएगा थ्री, और हमें अब जब एट इंटू थ्री करेंगे तो हमारा ट्वेंटी फोर, यही हमारा एरिया आ गया, यानी कि ट्रेपिज्म का जो, माफ़ कीजिएगा, रोम्बस का जो एरिया है वो ट्वेंटी फोर आ गया हमारा, हो गया। चाहे आप सिक्स को काटिए चाहे एट को काटिए, अगर हम टू से एट को काटते तो यहाँ पे फोर आता और फोर इंटू सिक्स करते तो भी ट्वेंटी फोर आता। तो ये सब डाउट मन में मत रखिएगा, हम छोटे होने पे बच्चों के अंदर ये सब डाउट आता है, क्यों सिक्स को काटा एट को क्यों नहीं काटा। आपका जो मन, सिक्स को काटना है सिक्स को काटिए, हमको भैया एट को काटना अच्छा लग रहा था हमने एट को काटा, आपका मन है तो आप सिक्स को काट लीजिए, ठीक है। चलिए तो ये हमारा निकल गया एरिया। अब हमने निकालना है इसका क्या, साइड। चलिए साइड का फॉर्मूला क्या था, one upon two D one square plus D two square, और उसको रूट में कर दीजिए। अब इसको सॉल्व करना बहुत सिंपल है। देखिए देखिए क्या कह रहा है, जो डी वन की वैल्यू है उसको रख दीजिए। क्या है डी वन पे, एट है, एट का स्क्वायर प्लस डी टू पे क्या है, सिक्स है, सिक्स का स्क्वायर रूट में कर दीजिए। तो भैया जब हम इनको स्क्वायर करेंगे तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, सिक्स का square thirty six, sixty four thirty six plus करेंगे हंड्रेड आएगा। रूट में हंड्रेड का मतलब क्या हो गया, रूट में हंड्रेड का मतलब हो गया टेन इंटू टेन। और रूट का मतलब क्या होता है कि अगर रूट के अंदर कोई संख्या दो बार है तो जब बाहर आएगी तो एक बार हो जाएगा। तो यहाँ पे टेन दो बार है, ten into ten equal to hundred, तो जब यहाँ से बाहर आएगा तो वो वन बार हो जाएगा, यानी कि एक बार हो जाएगा। तो आपका हंड्रेड का रूट क्या होता है, टेन होता है। सिंपल सी बात है, सब क्या ही समझा रहा, सब किसी को भी पता होता है कि हंड्रेड का रूट आपका टेन होता है। तो one upon two into ten, जब हम टू को टेन से काटेंगे तो फाइव आ जाएगा, तो जो आपकी ईच साइड है वही फाइव आ जाएगी और यही आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ट्वेंटी फोर और फाइव आपका ये दो आंसर आपको मिल गया है। ये रहा आपका एरिया, ये रहा आपका साइड, कहानी खत्म, ये क्वेश्चन खत्म। तो अब चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन आप कर लीजिएगा। जरा सा हिंट दे दे रहे हैं, जो एल्टीट्यूड लिखा है इसका मतलब होता है हाइट, ठीक है। तो उसका एक साइड दिया है, उसका हाइट दिया है, उसका डायगोनल दिया है। अब इसको बोला है कि इसका एक अदर जो डायगोनल है उसको फाइंड करिए। देखिए आपको चीज़ें, ये एल्टीट्यूड लिख के आपको भटका सकता है, बहका सकता है, तो बता दे रहा हूँ। सिक्स इंटू फोर करेंगे ट्वेंटी फोर आ जाएगा, उसके बेसिस पे आप सॉल्व करेंगे। जो ये फोर लिखा है वो हाइट है। तो उम्मीद करता हूँ आप ये नौवां क्वेश्चन सॉल्व करके आप कमेंट सेक्शन में आंसर बताएंगे किस तरीके से सॉल्व किया है, वो तो आप बता नहीं पाएंगे, लेकिन फिर भी आप थोड़ा मोड़ा लिख के एक्सप्लेन कर सकते हैं। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर दस पे चलते हैं। एक क्वेश्चन तो आपको करना बनता ही है। तो दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है वो समझिए। The perimeter of the trapezium show in figure, ये आपका रहा फिगर में शो कर रहा है।
120 मीटर दिया हुआ है, पेरीमीटर दिया है किसका, ट्रेपिज्म का दिया हुआ है, बीसी बराबर 48 दिया है, सीडी बराबर 17 दिया है, एडी बराबर 40 दिया है। अब बोला है find the area of field, यानी कि ये जो फील्ड है उसका एरिया खोजिए। आपका जो ए बी है वो इसके ऊपर परपेंडिकुलर है जो कि सामने सामने दिख ही रहा है, और ये आपका जो पैरेलल साइड है वो ए डी और बी सी है। चलिए तो सिंपल सी बात क्या है, हमको इसका एरिया निकालना है, तो आइए हम निकालते हैं। सबसे पहले जानिए कि पेरीमीटर ऑफ ट्रेपिज्म क्या होता है, यानी कि सिंपल सा कहना यह है कि पेरीमीटर ऑफ ट्रेपिज्म, अगर हम उस ट्रेपिज्म के सभी साइडों को जोड़ लें तो वही हमारा पेरीमीटर हो जाएगा। तो देखिए A B plus B C plus C D plus D A, यही आपका कह सकते हैं फॉर्मूला है। आपका पेरीमीटर ऑफ ट्रेपिज्म दिया हुआ है 120 क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, क्वेश्चन में आप देख सकते हैं। उसके अलावा जो A B B C C D D A, इनमें से जिसकी जिसकी वैल्यू दी है उनको पुट कर लेंगे। ए बी की वैल्यू नहीं दी है तो हमने इसको छोड़ दिया, बी सी की वैल्यू 48, सी डी की वैल्यू 17 और डी ए की वैल्यू आपकी 40। इन सबको पुटअप करने के बाद अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। 120 ट्वेंटी इक्वल टू ए बी, इनको प्लस करेंगे तो 105 आएगा, और जब 105 को 120 से घटाएंगे तो 15 आ जाएगा। तो जो ए बी की वैल्यू आई वो 15 आ गई, यानी कि हमने एक साइड को निकाल लिया है। सिंपल सी बात है। चलिए कहानी खत्म हो गई। अब बात आएगी एरिया ऑफ ट्रेपिज्म की, जो कि बहुत ही सिंपल है। वन अपॉइंट टू है, ब्रैकेट के अंदर A plus B into H है, सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा one upon two into forty plus forty eight into H की वैल्यू क्या आ गई है, 15। ये जो ए बी आया है वो क्या आई है, हाइट आई है, और यही हाइट जो ए बी है वही ना ये डी के ऊपर से ये जो लाइन खींची हुई है यहाँ पे भी तो वही होगा ना। तो ये एक तरीके से क्या बता रहा है, ये इन दोनों पैरेलल साइड के बीच के डिस्टेंस को बता रहा है, यानी कि उनके हाइट को बता रहा है। तो इसीलिए ए बी जो हमने निकाला है वही हमारा हाइट है। अब हमने एच को यानी कि 15 को यहाँ पे रख लिया, वन अपॉइंट टू, जब हम 40 और प्लस 48 को करेंगे तो 88 आएगा, काटेंगे 44 आएगा, 44 इंटू फिफ्टीन करेंगे तो आपका 660 यानी कि 660 मीटर स्क्वायर आ जाएगा। यही हमारा सिंपल आंसर है। तो उम्मीद करता हूँ ये भी आप समझ गए होंगे। ये था क्वेश्चन नंबर दसवां। अब क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखते हैं और यहीं पे आपका ये एक्सरसाइज खत्म हो जाएगा। ग्यारहवां देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, the area of trapezium is 540 centimetre square, if the parallel side in the ratio, यहाँ पे उसका साइड दिया है लेकिन रेशियो में दिया है और उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो भी दिया हुआ है, बस इनके पैरेलल साइड को बताना है जो कि अभी रेशियो में है लेकिन बाद में आपको नंबर में बताना है। चलिए हम ये भी बता देंगे, ऐसा कौन सा तुर्रम खान वाली चीज़ दे दिया या तीस मार खान वाली चीज़ दिया, कुछ नहीं है, हम सॉल्व कर देंगे, ऐसे कैसे नहीं होगा। देखिए कर रहे हैं ना, क्या कह रहा है। सबसे पहला काम है आपको एरिया ऑफ ट्रेपिज्म के हिसाब से इसको रखना। हमें पता है एरिया ऑफ ट्रेपिज्म क्या होता है, One upon two sum of parallel side into H, हमने फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इसको रख दिया। 540 सेंटीमीटर स्क्वायर ये इसका एरिया है, हमने वहाँ पुटअप कर दिया। One upon two sum of parallel side, अब यहाँ पे पैरेलल साइड दिया है लेकिन रेशियो में, तो हमने इसको रेशियो में ही रख लेना है, बस इसके साथ कोई एक वेरिएबल ले लेंगे ताकि उसका मान निकले। तो चलिए, मतलब उसकी वैल्यू आए, यही कहना मतलब होता है। तो सेवन एक्स ले लिया हमने, सेवन के साथ एक वेरिएबल ले लिया एक्स, और वैसे ही फाइव के साथ भी एक्स ले लिया, इंटू एटीन तो आपका हाइट वहाँ पे दिया ही है, तो हमने एटीन को पुटअप कर लिया। टू को हमने एटीन से काटा, कितनी बार में कटेगा, नाइन बार में, काम खत्म। फिर हमने फाइव फोर्टी लिखा, फाइव फोर्टी को नाइन से काटेंगे। इतना जल्दी जल्दी बोल के कहाँ जाना है, कौन सा आपका टाइम बचा देंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, थोड़ा आराम से बताते हैं। तो 540 को 9 से जब हम काटेंगे तो 6 बार में कटेगा, यानी कि 60 बार में कट जाएगा। तो आपकी क्या आ गई, 60 सेंटीमीटर स्क्वायर। और जब हम 7 और 5 को प्लस करेंगे तो आएगा 12x, यानी कि 12x। और जब यही 12 उस साइड जाएगा तो ये इसको कट करेगा, तो 60 अगर 12 को कट करेगा तो कितनी बार में कट कर देगा, 5 बार में कट देगा, यानी कि x की वैल्यू क्या आ गई, 5 आ गई। बताइए x की भी कोई वैल्यू होती है, लेकिन यहाँ पे आई है, अब क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो x की वैल्यू आई है वो 5 आई है। अब हम इसे सिर्फ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम पुटअप कर देंगे, यानी कि seven x into five x वाला जो प्रोसेस है, सेवन एक्स के हिसाब से क्या हो जाएगा, seven into five thirty five, यानी कि एक साइड आपकी थर्टी फाइव हो जाएगी और जो दूसरी साइड है वो आपकी ट्वेंटी फाइव हो जाएगी, यानी कि फाइव इंटू फाइव यानी कि ट्वेंटी फाइव। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपके सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। एक क्वेश्चन आपको करने के लिए दिया गया है, उम्मीद करूँगा आप क्वेश्चन को जल्दी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, बहुत पसंद आएगी तो कमेंट कर लीजिएगा। ठीक है, टाटा बाय बाय।